स्रिलंका में एक विसाल का चट्टान के उपर होया हुआ एक प्राचीन सहर मिला है सहर की कोज से बैज्यानिक और विहासकार दोनों हैरान है स्रिलंका के मध में मवजूद सिगरिया सहर के खंडर यहां आने वाले को आश्चर से भर देते हैं आउसेस बताते हैं कि यह एक विसाल नगर था जो पहली नजर में किसी राजा की राजधानी जैसा मालूम पड़ता है यहां एक उची चटान स्थित है इसके निर्मार की तकनीकी आज भी बैज्यानिकों को जगित कर देती है यह अपने दोर की सांदार इंजिनरिंग का एक नमूना पेस कर रही है कुछ लोगों का कहना है कि यहां एक महत्पूर बौध मठ हुआ करता था जबकि यहां मिली चीजों की अधार पर कुछ लोगों का यह मानना है कि हिंगु भर्मगरंत रमाड में वर्डिक लंका के राजा रावन का महल है सिगरिया आज स्रिलंका के सबसे प्रसिद अश्मारकों में से एक है इसे दुनिया के आश्चरियों में गिना जाता है 180 मीटर उची चटान पर इस्ठित इस महल के पास जाने पर इसके रहस उजागर होते हैं सिगरिया को सेर की चटान के नाम से भी जाना जाता है और यह इतनी उची है कि जंगल के बाहर से भी नजर आता है लिखित अविलिख वताते हैं कि यह प्राचीन राजा कस्चब की राजधानी हुआ करता था कुछ लोगों का यह भी मानना है कि राजा कस्चब ने इस जगा को अपनी एस गाह के रोप में तयार किया था फिलहाल यह इनसको की असमारकों में से एक है क्या है रावर का सिगरिया से संबंद कई इतिहासकार ऐसे भी हैं जो सिगरिया का संबंद रामाड में बताए गए लंका पती रावर से जोड़ते हैं ऐसा कहा जाता है कि इस चटान के सीज़ पर पांच हजार साल पहले रावर का माहल हुआ करता था इसे धन के देवता कुवेर ने तयार किया था इस जगा पर एक नजर डालने पर आपको इसके वास्त सिल्प का अंजादा लग पाएगा कहा जाता है कि इस महल में एक हजार सीड़ियों के साथ ही सीज़ पर जाने के लिए लिए लिप्ट का इस्तमाल किया जाता था पांच हजार साल पहले लिप्ट की कलपना करना एक रोमान चित भरा हुआ चटान से नीचे की ओर देखने पर इनमें कई गुफाएं नजर आती है मानिता यह है कि लंका पती रावड ने सीता जी को इनी गुफाओं में कैद किया था गुफाओं की दिवारों पर कई भित्ती चित्र मिलते हैं इन चित्रों में अधिकतर चित्र महिलाओं के नजर आते हैं ऐसा कहा जाता है कि ये चित्र रावड की रानियों के चित्र अगर पौराणी कथाओं को छोड़ दे तो यहां एक प्राचीन बौध मठ हुआ करता था चौदवी सताबदी तक यहां बौध भिच्छू रहा करते थे और अपनी साधना किया करते थे लेगे इस बात का प्रमान अधितक नहीं मिल पाया है दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी यदि हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक करें